कि इस आप कि देखिए आज मैं आपको अपने किचन गार्डन के यह दीखिए किनू छोटे-छोटे प्यारे प्यारे दिखा रही हूं देखिए कितने अंदर से कितने जादा जूसी है यह तो यह देखिए मैंने अपने किचन गार्डन में लगाया था यह वाला पेड नर्सी से लेकर आई थी मैं और उसमें मैंने कोई खास खाद नहीं डाली सिर्फ मैंने इसमें किचन वेस्ट जो अमारा निकलता है उसी को मैं उस पेड के आसपास साइडों पर दबा देती थी मैंने स्पेशल बना कर उसके बाद नहीं डालती थी मैं उसको साइडों पर थोड़ा सा जड़ों से थोड़ा सा दूर वहाँ पर ही मैं उसको दबा देती थी और कुछ दिन के बाद कम से कम बस 10-12 दिन के बाद ही वो जो था जो मैं डालती जो भी चीज डालती थी वह मैं डेली डालती थी जब भी बनता घर में बनता कुछ भी तो वह साइड पर क्योंकि द्रक्त है जाए बिच को आले-ले काफी ऊची मेड बनाई जाती है तो उसके हर एक मेड के पास ही जैसे हम कोई चीज भी बीज देती है साइडों से जगा खाली करके वहाँ पर मैं जो वो मेड बनाया होता था ग्यारी जीबिना ही होती है हमने साइडों पर गोल गोल तो उसके जड़ों के आसपास नहीं तो जब बन गया मेरे दास्पंद्रा दिन में मैं देख लेती थी कि वह बन गया है वह विल्कुल मिट्टी बन जाती है उसे मिट्टू के बीच में ही मिक्स हो जाता है और वह कड़ाई करने ब dough मेरे पास भांती थी साइटों पर तो वड़ाइब कुटॉ पानी की कम जरूरत होती है इसको पानी तब ही दिया जाता है जब जी मिट्टी होती है वह सूख जाती है देखें कितने अच्छे और कितने प्यारे यह दिये हैं तो काफी में खा भी लिए हमने इसका जूस बनाया हमने जूस पिया बनाकर और बहुत टेस्टी और हेल्दी है यह जब हम अपने किस्टन गार्डन का अपने खूद उगाए हुए पेड का खाते हैं पीते हैं कोई चीज तो हमें बहुत खुशी होती है तो कुछ यह दो नीचे गिर के थे जयलो वाले तो यह दो नीचे गिर जाते हैं तो रहे वाले थोड़े से यह मैंने उतार लिये अभी वी उस पर बहुत लगे हुए हैं तो आप भी ऐसे पलों वाले बिक्ष लगाएं और इसका फूर्ट खाएं व फ्रेंद्स मेरी चनल को सब्सक्राइब केजीए नए-एफ्रूटि सबजिआं के बारे में बिताती हूं अपनी जो मेरे मेरी जान करी होती है मेरे एक्सपीरिएंस मैं आपके साथ शेयर करतीों मैं यहीं कुछ भी नहीं डाला सिंपल किचन बेस्ट डाली है और कम से कम साल तक मैं इसमें डालती रहें एक तो दिन भी डाली है तो देखो कितना अच्छा फूल्ट आया है, आप भी गाएं और ऐसे टेस्टी और्कैनिक फूल्ट खाएं थेंक्यू फ्रेंड्स मेरी बीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरी चनल को सब्सक्राइब केजिए लाइक केजिए और शेयर केजिए थेंक्स